हॉलो स्टेंट्स बुड बॉर्निंग मैं आपिशयता मैम बच्चों मॉर्निंग ओरल में आज हम पढ़ेंगे चैप्टर थर्टी टू और हमारा चैप्टर है ये इंडियन स्टेट्स एंड एट यूनियन टेरिट्री हमारे जो इंडियन स्टेट्स हैं कुल कितने स्टेट्स हैं 28 28 इंडियन स्टेट्स एंड एट यूनियन टेरिट्री विद यर कैपिटल मतलब इस्टेट्स के बारे में देखेंगे और इन स्टेट्स के कैपिटल होते हैं उनके बारे में स्टेडी करेंगे ओके देखें बच्चों, हमारे कुल कितने स्टेट्स होते हैं हमारे इंडिया को, पूरे इंडिया को divide किया गया है 28 स्टेट्स में और 8 union territory में और हर स्टेट्स जो होता है, उसके capital होते हैं एक स्टेट है तो उसका एक capital भी होगा तो हमारा फॉस्ट स्टेट है आन्द प्रदेश, आन्द प्रदेश का कैपिटल होता है अम्रावती या हैदराबाद सेकेंड हमारा स्टेट है अरुनाचल प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश का कैपिटल इटानगर थार्ड हमारे स्टेट है आसाम, आसाम का कैपिटल दीशपूर, नेक्स्ट है बिहार, बिहार का कैपिटल पतना, चतिसगर, चतिसगर का कैपिटल रायपूर या बिलासपूर, गोवा, गोवा का कैपिटल पढ़जी, गुजरात, गुजरात का कैपिटल गांधी नगर, हरियाडा, कैपिटल चंडीगर, हिमाचा प्रदेश, कैपिटल सिमला, जार्खन, जे एच यहां पढ़िका हुए, जार्खन, कैपिटल राची, करनाटिका, कैपिटल बैंगलुरू बच्चों इतना पहले रॉइट डाउन कर लो उसके बाद हम आगे देखते हैं यहाँ वीडियो को आप पॉस कर लिजे रोक लिजे और इतना इसको रॉइट डाउन कर लिजे ओके बच्चों नेट्स्ट है हमारा केरला तिर्वंत पुरम मध्यप्रदेश भोपाल महारास्ट्रा मुंबई मनिपुर इमफॉल मेघाले शिलोंग मिजोरम आईजोल नागालेंड कोहिमा औरिसा या इसको हम औरिसा ये बोलते हैं बुवनेस्वर पंजाब चंडीगर अब बच्चों यहां तक आप इसको रॉइट डाउन कर लिजे वीडियो को पॉस करके यहां तक रॉइट डाउन कर लिजे पंजाब तक 20 तक ओके नेक्स्ट हमारा है 21 इस्टेट है हमारा राजस्थान जैपुर सिक्किम गंटोक तमीलनाडू चैन्नेई तेलंगाना हैदराबाद त्रीपूरा अगरतला उत्तरप्रदेश लखनव यह हो गए हमारे टोटल 26 इस्टेट हो गए और इनके कैपिटल ओके बचों अब यहाँ पर यहाँ तक आप लिख लिजेए 26 तक चलिए आगे बढ़ते हैं इस्टेट 27 उत्तराखन देहरादून 28 वाला हमारे स्टेट कौन सा है वेस्ट बेंगॉल कॉलकता तो पूरे इंडिया को 28 स्टेट में डिवाइड किया गया है और इन 28 स्टेट के यह हैं कैपिटल ओके बच्चों इसको अप लोग रॉइट डॉन कर लिजे यह हमारा स्टेट हो गया अब हम स्टेडी करेंगे यूनियन टेरेट्री एंड कैपिटल यूनियन टेरेट्री हमारे एट कौन कौन से हैं और इनके क्या कैपिटल्स हैं यूनियन टेरेट्री देखिए बच्चों फर्स्ट हमारा यूनियन टेरेट्री क्या है अंडमान एंड नीकोबार आईलैंड और इसका यह जो मारा फर्स्ट यूनियन टेरेट्री है इसका कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर सकेंड है हमारा चंडिगर्ड इसका कैपिटल है चंडिगर्ड थर्ड है दादरा and नागर हवेली and दमन and दियू, ठीक है? इनका capital है दमन, फूर्थ है हमारा डेल ही, डेल ही का capital डेल ही, फिप्थ है जम्मु and कस्मीर, जिसका capital है स्रीनगर, 6 है लद्दाक जिसका कैपिटल है लेह या कारगिल 7 हमारा है लक्षदीब जिसका कैपिटल है करावती और 8 वाला हमारा यूनियन टेरेटरी है पुदचेरी जिसका कैपिटल है पॉंडचेरी ओके बच्चों तो ये यूनियन टेरेट्रे आप इसको रॉइड डॉन कर लीजे वीडियो पॉस करके ओके बच्चों मौर्णिंग ओरल में ये जो मैंने आपको चैप्टर कराया 32 ये तो आपको लर्न करना है जो कि मैं आपको पहले भी लर्न करा चुकी हुगा है कई बार क्लास में हर साल मैं आपको ये लर्न कराती हूँ कि मारे स्टेट्स कौन से होते हो और कौन से कैपिटल होते है अब इसमें कुछ कौनसेप्ट है जो कि आपको मैं नेक्स्ट वीडियो मताऊंगी पहला चीज है कि स्टेट होता क्या है क्यों उसका कैपिटल होता है इंडिया को क्या जरुवत पढ़ गई पूरे इंडिया को 28 इस्टेट में डिवाइड करने की और क्या जरुद पढ़ गई? 8 Union Territory में डिवाइड करने की Union Territory क्या होता है? ठीक है? ये सब जितने भी questions हैं इसमें ये सारी चीजे मैं आपको next वीडियो में पूरा explain करूँगी अभी तो आपको इसको लिखना है और इसको revise करना है सभी बच्चों को याद हो गई ये state और capital ठीक है? तो आप इसको क्या करना है? केवल आप write down कर लिजे अच्छी writing में और इसको revise कर लिजे ओके बच्चों एक बर वापस मैं ये छोड़ रही हूँ देखे ये यहाँ तक आप इसका short screen ले ले ये हो गया हमारा 13 तग अब 13 से ले करके ये हो गया हमारा 26 तग और ये हो गया हमारा ये complete आप इसका short screen ले करके इसको write down कर लिजे अच्छी writing में हो और इसको learn कर लिजे इससे related जो भी concept है वो मैं next studio में आपको बताऊंगी ओके बच्चों study करते रहिए ओके है next day